हाई गाईज, आज की वीडियो में मैं एक वेट लॉण स्मूदी दिखा रहे हूँ, ब्लू स्पिरॉलीना यूज़ करके. रेसेपी शेयर करने से पहले, स्पिरॉलीना की कुछ बेनेफिट्स बताना जाओंगी. स्पिरॉलीना 100% प्लांट बेस्ट है और ये एक सूपर फूड है. इसमें 60% प्लोटीन बाइवेट है और काफी मात्रा में डाइटरी फाइबर, कॉपर, आयन, मैंगनीज बगेरा भी है. आपको इससे काफी वाइडमिन्स और ओमेगा-3 और 6 पाटी आसिद भी मिलेंगे. और हां, ग्रीन स्पिरॉलीना में फिशी टेस्ट और स्मेल होता है, पर ब्लू में नहीं. अगर आपने पहले ग्रीन ट्राइ किया था और पसंद नहीं आया, तो ब्लू ज़रू ट्राइ करें. अब जब हम जान गए हैं कि स्पिरॉलीना में इतने फाइदे हैं और ये इतन body देते हैं. Oats राद पर भिगाये थे क्योंकि इससे starch का breakdown होता है और phytic acid भी कम हो जाता है. Oats पेड भरा रखते हैं और sugar spike और cholesterol कम करते हैं क्योंकि इनमें complex carbs, protein और fiber है. Next, 8-10 भीगे और छीले हुए बादाम डाले. बादाम को भीगने और छीलने से इनकी nutrients अच्छे से absorb हो पाते हैं. यह अच्छे से digest भी होते हैं. बादाम से भूग कम होती है और वजन कम होने का process बढ़ता है क्योंकि इनमें भी काफी healthy fats, fiber और protein है. तीसरा ingredient है, 1 tablespoon chia seeds. Chia seeds complete protein है और इनमें बहुत सारा soluble fiber है जिससे पीट भरा रहता है और वजन कम होता है. मिथास के लिए दो खजूर डाल रही हो. मेरे पस organic mature dates हैं, लेकिन आप चाहें तो कोई भी यूज़ कर ले. Dates काफी nutritious, fiber rich और अच्छे source हैं protein के. इनसे body भी detox होती है और inflammation ढटता है. नेक्स्ट आदा कब दही डालें. दही से fat burning activity बढ़ती है और इससे वजन और पेट दोनों कम होते हैं. एंड में एक चौधाई टी स्पून blue spirulina डालें. अगर green spirulina डाल रहे हैं तो एक टी स्पून आड़ करें. यह इसलिए है क्योंकि blue spirulina green spirulina का extract है और यह super packed है nutrient से. इसी वज़े से यह कम लगता है. अब आदा कब पानी डाल लें. blender जलाएं जब तक smooth consistency ना मिल जाएं. और अब हमारा weight loss smoothie with blue spirulina तयार है. है ना कितना gorgeous दिखने में? यह इसलिए है क्योंकि blue spirulina purest form है फाइकुसाइन का जिन में bright blue pigments होते हैं और इन में green chlorophyll नहीं है. end में हलका subduce spirulina, chia seeds और chopped pecans उपर से डाले और देखें कितना अच्छा दिख रहा है. इसका taste काफी बढ़िया है और कोई fishy taste या smell नहीं है. और इसे पीने के बाद आपको घंटू तक भूख नहीं लगेगे. यह इतना filling है. इसे अपने एक मील के बदले पियें और आप 3-5 किलो केवल 7-10 दिनों में कम कर पाएंगे लेकिन बाकी की time healthy diet पे रहें. यह fat cutter recipe काफी आसान है और उसमें केला या दूथ नहीं यूज़ किया है. और यह dinner time के लिए perfect है. यह vegetarian protein source है और यह safe है सब के लिए including बच्चे. बस जि रोली ना ले. तो इस recipe को dry करें और अपने results मेरे साथ share करें. आप मुझे इंस्टा और FB पर भी follow कर सकते हैं. और मैं जल्दी बनूंगी एक नए video के साथ. तब तक याद रखें. आपकी diet बैंक अकाउंट के जैसी है. अच्छे food choices, अच्छे investments हैं. बाबाई.